महीला और बात्रिकास वीभाग सोलनर दीजिवा आयो जिनकिया रहा है जिसका समा पन हो गया। गाउं घान में अवस्थित आंगन्बाडी पर्ने यह गति विद्यूक तुsmortuns महीला मंदल आंगन बाडी कार्यकरताव में प्रदशनी कभी आयोजन किया जिसके मात्यम से महिलाओं को संतुलित आहर के बारे में जागरिक किया गया इस मौके पर मुख्यतिती ने महिलाओं को बताया कि संतुलित आहर उनके जीवन के लिए कितना महत पूम है मुकेतिति डेल ठाको ने बताया कि पोशनमाहद के तहत गरवती महिलाओं कुपोशित बच्चों एवन अन्या, हित ग्रहियों को संतुलित अहर लेने के प्रतिजागरुप किया गया और बताया गया कि बच्च侯 और महिला को अपने जीवन मैं संतुलित आहर कितना आवशक है। उनने बताया कि परदेश में कोई भी बच्चा या महिला को पोशित ना रहे इसके लिए अभ्यान चलाया गया। इसको लेकर जिरा सोलन की महिलाओं को संतुलित आर ग्रेंट करने की शबत वीद दिलाई गी लगाये गये हैं और इन कैम्पों के द्वारा महिलाओं को पोशन के विशे में समझाया गया है कोई भी बच्चा को पोशित ना हो उसमें भी उन्होंने उनका वेट हाइट और उनकी जो हेल्थ है उसको भी असेस किया गया है और यह इस से मैं कहना चाहूंगी कि इस प्रोग्राम विल गो लॉंग वे इन मेकिंग अ फैमिली हेल्दी और हमारे जो महिलाओं है उनको यह जानकारी मिलेगी कि किस तरह का खानपान हमारी सेथ के लिए अच्छा है और किस प्रकार से परिवार के लिए घर में खाना बनन चाहिए बच्चों को क्या देना चाहिए गरबती महिला को किस प्रकार का खाना खाना चाहिए परिवार में किस प्रकार का खानपान होना चाहिए इस से सरकार की बहुत से योजनाएं हैं स्वास्ति के लेकर परन्तु एक जागरूकता जो है वो इस प्रोग्राम द्वारा ली जा रही है कि हर परिबार को इसका लाब मिल सके यह शपत है कि हम पोशन जो है नुट्रिशन के बारे में अवेरनेस घर घर तक ले जाएंगे हम पोशन की जो यह नॉलेज है सब को पहुंचाएंगे और एक जगरूपता देंगे जब तक हमें इस बात की नॉलेज ना हो इस बात के लिए हम जागरूप ना हो अवेर ना हो तब तक हमें पता ही नहीं है कि हम क्या गलत कर रहे हैं हम खाना खा रहे हैं किस प्रकार का खाना हमें खाना चाहिए और किस प्रकार का खाना हमें बनाना चाहिए किस प्रकार की कुकिंग होनी चाहिए स्टीम होना इस प्रकार की जानकारी दी गई है और ये शपत जो है ये शपत है कि जो हमने आपने जिनों ने भी ये शपत आज ली है हम इस शपत के अनुसार सब और इसकी जागरुकता फेलाएं